लालू प्रसाद यादव ने बताया कि नरेंद्र मोदी ने किस प्रकार उनको जहासे में लिया और फिर उनके अर्मानों पर पानी फेर दिया। लालू प्रसाद यादव को मलाल है कि मोदी ने उनको जहासे में ले लिया और फिर दिया कुछ नहीं। लालू प्रसाद यादव की जुबानी सुने मोदी ने कैसे उनको लिया जहांसे में यह परचारित किया था कि इन लोग का पैसा स्वीष बैंक में जमा और मोदी जी बोले कि हम आएंगे और स्वीष बैंक का पैसा ला करके हम देश के तमाम लोगों को खर के को खाता खुलवाया कि पांच-पांच लाख रुपिया जमा करेंगे पंड्रे पंड्रे लाख हम भी जासा में आ गए और हमने भी अपना खाता खुलवाया मेरे साथ बेटिया दो बेटा और पती पतने दोनों मिला के एलेवन हो जाते हैं देखा कि भाई पंडर से गुना कर दीजिए पैसा काफे मिच जाएगा आम ने तहस्पालन में कोई पहमानी सर्फानी भर्षचार नहीं किया जो भर्षचार ने दर मुदी कर रहे हैं करा रहे हैं सारे देश भर के लोग खाता खूलवा दिया स्ब गरेब घुरवाया दमी पर्चारित करवायल भरbank दरसल लालू प्रसाद यादव का कहना था कि मोदी ने स्विस बैंक में खाते के नाम पर दूसरे नेताओं को कटगरे में खड़ा किया था लेकिन अब दस साल का शासन करने के बाद भी मोदी सरकार एक पैसा भी स्विस बैंक से नहीं ला सकी और नाहीं उनको किसी नेता का पैसा वहां मिला है जनता को भरश्टाचार के नाम पर गुमराई करके मोदी सत्ता में आये थे लालू का कहना है कि अब उनके जाने का समय नजदी का रहा है कील मुहासे का डर छोड खुल कर खाओं गोल गप्पे और स्पाइसी कील मुहासे से तवचा की रक्षा करने के लिए आज से खरीद लो शाइन विद असकी हर्बल एंटी एकने क्रीम ना सूरच की किरनों का डर और ना ही प्रदूशन का भय खुल कर जियों शाइन विद असकी हर्बल एंटी एकने क्रीम के साथ